हलो फ्रेंड्स राधे राधे कैसे हैं आप मुझे उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक है और जैसा कि मैंने बताया था कि मैं काना जी से आप लोग के लिए डेली प्रात्ना करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक रहे हैं सुबह के 8 बज रहे हैं और मैंने जो डेली का रुटीन वरक होता है हमारा क्लीनिंग का जाड़ू पोचा ये सब मैंने कर लिया है और अब मैं बच्चों के लिए कूकर वाला चोखा बनाने जा रही हूँ उन्हें ये चोखा बहुत पसंद है और उसके लिए मैंने ये आलू काट लिया है कुछ इस तरीके से मैं आलू को रिंग की साइज में काट रही हूँ इसी तरह से मैं टमाटर भी काट लूँगी सिर्फ मैं इसी नास्ते के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने दो ही मिर्च इसमें लिये अधिक मिर्च में नहीं डालूँगी क्योंकि ये जो च चोखे को ज्यादा टेल नहीं डालती हूं सिर्फ दो चमच मैंने तेल लिया है और इसमें मैंने चुटकी बहर जीरा डाल दिया है फिर मैंने मिर्ची को डाला है और अभी मैं टमाटर की एक लेयर लगा दूंगी मैंने जो एक टमाटर कट किया था उसी को मैं कुछ इस तरह स बिचा दूंगी कुकर के अंदर फिर इसके उपर जो मैंने आलू को कट किया था वो मैं फैला दूंगी पूरे आलू को इस पे और इसमें जादे मसाले तो नहीं जाते हैं सिर्फ हल्दी पाउडर जाता है और नमक जाता है इससे ज़्यादा मैं कुछ ने डालती हूं यह बीना मसालों के ही बहुत टेस्टी बनता है और मैं इसमें हमेशा सिफल्दी पाउडर नमक ही डालती हूं और अब मैं इसे गैस पे चड़ा दू Beim тебе के बाद मैं गैस को आफ कर लूँगी और यह बहुत जल्दी बन जाता है और यह बहुत टेस्टी भी लगता है बच्चे इसी बहुत चाव से खाते हैं और जो गैस का फ्लेम है फ्रेंड्स उसे मैंने हाई नहीं रखा है मैं इसे मेडियम पे ही बनाऊंगी त्योंकि हाई रखूंगी तो यह जल जाएगा और लो क करूंगी तो यह पकेगा नहीं कि यह देखिए फ्रेंड्स आप चोखा बिल्कुल रेडी है यह देखिए आलू पूरी तरीके से गल गया है मैं दिखाती हूं आपको देखिए कितना सॉफ्ट हो गया आलू और अगर आप चाहते हैं तो आप इसमें कटा हुआ प्याज डा जालूंगी छोटा सा एक प्यास समयनों से कट कर लिया था और अब मैं इसे अच्छी तरीके से कूट के चलाओंगी इस तरह से यह देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर आया है इसका यह देखिए चोखा रेडी है यह और अब मैं जा रही हूं बच्चों को नास्ता द करेंगे क्योंकि मुझे आज बहुत काम है आज मैं गेहूं को साफ करके पीषने के लिए भेज दूंगी और आज तीन दिन के बाद तो गेहूं सुखा है धूप अच्छी हुई थी कल तो आज कल भी बारिस नहीं हुई थी और आज भी बारिस नहीं हुई है इसलिए गर्म के लिए देना है और चबी भी बीच बीच में आ रहे थी मैंने उसे जाड़ू मांगा था कि मुझे बड़ी वाली जाड़ू दो मैं यहां का जो गेहूं इधर उदर बिखरे हुए हैं उन्हें मैं समेट लोंगी तो वो मुझे छोटा जाड़ू देके तेजी से चली गई रुपेज पापा के साथ जा रहा है गेहूं को फिसने देने के लिए और पास में ही है आटे की चक्की तो यह बोले कि रुपेज को भी साथ में भेज दो पीछे से वो गेहूं पकड़ लेगा और मैंने बाकी के सारे काम खतम कर लिए हैं लंज मैंने आज डाल चावल चीशल चार के गेसाइज का और मिस्टे कあぁ प्रया राढ़ंगा को nurBeneyeaur B Rio कि विखे दो रहा है का अज्य नहीं डिएंग कशहां बाइज आम इसका पैस्ट बनाने जा रही हूं कि कि यह देखिए फ्रेंड्स यह कुछ इस तरीके का पिसा हुआ है बिल्कुल भारीक नहीं हुआ है मैं इसमें से एक चमच निकाल लूँगी और बाकी मैं प्याज के साथ पीछ लूँगी यह देखिए फ्रेंड्स मैंने यह निकाल लिया है और इसे मैं जब गट्टे बनाऊंगी तो उसमें मैं यह डालूँगी और बाकी का जो यह पेस्ट बना है जो यह इसमें लगा हुआ है इसके साथ मैं यह जो प्याज है कटकी है प्याज को उनको मैं इसमें डालके एक साथ पीस लूँगी और इसे भी बहुत बारिक नहीं पीसना है प्याच के साथ और अब मैं प्याच को मिक्सर जार में डाल देती हूँ और थोड़ा सा पानी लूँगी दो चम्मच के लगभग और इसका पेश्ट तयार कर लूँगी कि फ्रेंड्स कुछ इस तरह से यह पीस गया है आपको एक बार दिखा लेती हूँ यह कितना दरदरा मैंने पीसा है यह देखिए बहुत महीन मैंने इसे नहीं पीसा है और अब हम चलते हैं गट्टे बनाने की तैयारी करने गट्टे बनाने के लिए हमें आउ सकता पड़ेगी यह नमक है यह अजवाइन है यह कस्तूरी मेथी है यह हींग एक चुटकी हींग है आधा चमच हल्दी पावडर है और यह जो मैंने पेश्ट बनाया था लेसन और अदरक का वो पेश्ट है बारीक पेश्ट नहीं है यह खड़ा ही है और मैंने इसे आधा चमच से कम लिया है अजवाइन को और कस्तूरी मेथी को भी मैंने आधा चमच से कम लिया है और स्वाद के अनुसार नमक हम डालेंगे और यह और यह मैंने ऑईल लिया है मैं तीन चमच इस चमच से मैं तीन चमच ऑईल डालूंगी बेश और इसे मैं छान लेती हूं और अब मैं इसमें लहसुन और मिर्चे का पेश्ट डालूंगी हल्दी पावडर डालूंगी मैं पूरा रेलूंगी यह जो एक चुट की हींगे मैं उसे भी आयट करूंगी अजवाइन जो है उसे हम कुछ इस तरीके से इसमें एड़ दीजिए तो यह तूट जाते हैं और स्वाद इसका बहुत अच्छा आता है यह कस्तूरी मेथी है मैं इसे भी आयट कर दूंगी इसे भी मैं हाथों से मसल मसल कर इसमें एड़ करूंगी और ये मैंने नमक लिये हैं, नमक मैं बहुत ज़्यादा इसमें एड नहीं करूँगी क्योंकि मुझे ग्रेवी में भी नमक डालना है और इसमें भी डालना है तो उस हिसाब से नमक डालूँगी और ये सरसो का तेल है फ्रेंट्स इसमें सरसो का तेल ही ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैंने सरसो का तेल ही लिया है और मैंने ये चार चमच लिया है पास चमच और अब मैं इसे मिक्स कर दूँगी ये देखे फ्रेंट्स बेशन मोयन हो गया है और मुठी में दबाते ही ये मुठी का आकार ले ले रहा है और अब मैं इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालके जैसे आटा हम गूते हैं रोटी के लिए उसी तरह से मैं इसका आटा गूत लूँगे बिल्कुल आटे की तरीके से हमको रखना है इसे बहुत कड़ा नहीं रखना है और बहुत सौफ्ट नहीं रखना है एक बात का ध्यान जरूर रखिएगा फ्रेंड्स आटा में मोयन बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए वरना गट्टे जो हैं वो soft नहीं बनेंगे वो hard हो जाएंगे और अब मैं इसे ढखकर रख देती हूं 10 मिनट के लिए जब 10 मिनट हो गए थे तब मैंने कडाही को गैस पे चड़ा लिया था और इसमें मैंने 2 कप के लगबग पानी डाल दिया मैं इसी पानी में गट्टे को boil करूंगी गुथे हुए बेशन को अब मैं एक roll का save दूंगी बहुत मोटा नहीं दूंगी पतला ही दूंगी और friends आपको जैसा पसंद है वो आकार दे सकते हैं आप इसे गोल गोल भी करके रख सकते हैं पर मैं हमेशा इसे इसी आकार का बनाती हूँ यह देखिए यह इतना थिक मैं रखती हूँ और ऐसे ही मैं बाकी सारे आटों का roll बना लूंगी और water जो है वो boil हो रहा है और अब मैं इसमें बेशन का roll डाल दूंगी और मैं इसे low to medium फ्रेम पे रख दूंगी ढखकर पांस से दस मिनट के लिए मैं इसी रख दूंगी गट्टे पकने में जादा टाइम नहीं लगते हैं पांस से दस मिनट में यह अच्छी तरीके से अपने size के थोड़ा से fool जाते हैं जादा दुबने नहीं होते हैं पर थोड़ा सा fool जाता है और यह देखिए फ्रेंट्स ग पानी को इस्तमाल कर लेती हूँ फ्रेंड्स मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को आप सब लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा अवेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा जिससे कि मैं जो भी न्यू वीडियो अप्लोड करूँ उसका नॉटिफिकेशन आपको मिलता रहे और मेरे वीडियो को फुल वाच किया करिए प्लीज फ्रेंड ये देखे फ्रेंड्स मैंने गट्टे को कट कर लिया है और अब मैं गट्टे को भुनूंगी गोल्डन ब्राउन होने तक और कड़ाई गरम हो गई है इसमें मैंने चार बड़े चमच आयल डाला है फ्रेंड्स गट्टे की सबजी में आयल जादा लगता है oil गर्म हो चुका है और अब मैं इसमें गट्टे को डाल देती हूँ और इसे लगातार चलाते हुए मैं भूनती रहूंगे जब तक कि ये golden brown ना हो जाए friends गट्टे की सबजी बहुत टेस्टी बनती है आप इसे try जरूर करिएगा आप इसे रोटी के साथ नान के साथ डाल चावल के साथ किसी के साथ भी आप इसे खाएंगे तो ये बहुत ही तेस्टी लगेगा आपको और ये दिखे friends जो गट्टे हैं और कितने अच्छी तरीके से भून गए हैं और इन में से आवाज भी बहुत अच्छी आ रहे थी और ये बहुत क्रिस्पी भूने हैं और अब मैं गट्टो को निकाल लेती हूँ बाहर अभी गट्टे गर्म है इसलिए मैं आपको तोड के नहीं दिखाऊंगी जब ये ठंडे हो जाएंगे तम मैं आपको तोड के दिखाऊंगी कि ये कितने सॉफ्ट बने हैं और अब मैं उसी तेल में आधे चम्मच की जीरा डाल देती हूँ जीरा भुनने के बाद मैं कसमेरी लाल मिर्च डाल लूँगी क्योंकि ये तीखा नहीं होता है सिफ कलर के लिए होता है इससे कलर काफी अच्छा आता है सबजी में और ये मैंने जो पेश्ट बनाया था प्याज हैरी मिर्च लेसुन का वो मैं डाल देती हूँ और अब मैं इसमें आधे चमच के लगबग हल्दी डाली हूँ नमक में थोड़ा कमी एड़ करूंगी क्योंकि मैंने गट्टे में भी नमक डाला है और इसी लगातार चलाते हुए भुन दोंगी जब तक कि ये मसाले तेल ना छोड़ दे ये देखिए जलती भी नहीं है और टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये दिखिए फ्रेंट्स चो मसाले हैं वो तेल छोड़ना शुरू कर दिये हैं और दूसरी तरब मैंने अभी डाल में तड़का नहीं लगाया था तो मैं तड़का लगा रही हूँ फ्रेंट्स ये वीडियो और ये दिखिए फ्रेंट्स मसाले बहुत अच्छी तरीके से भुन गए हैं और मैंने अभी गट्टे को भी एड़ कर दिया है और इसे मैं 2-4 मिनट तक मसालों में ही पकाऊंगी और ये दिखिए फ्रेंट्स गट्टा कितना सौफ्ट बना है आप देख सकते हैं कि ये कित 4 मिनट और पकाऊंगी धकर और जो गट्टे वाला पानी मैंने रखा था अब मैं वो पानी इसमें डाल देती हूं सबजी में पानी कम लग रहा है तो मैंने एक कप के लगबग पानी और एड़ कर लिया है और सबसे लाश्ट में मैं गरम मसाला डालती हूं और ये एक 4 मिनट ढख के पकाऊंगी जब अच्छे से बॉयल इसमें आ जाएगा और जितनी तिक ग्रेवी हमें चाहिए उतनी हो जाएगी तो मैं गैस को आफ कर दूँगी फ्रैंट्स गट्टे की सबजी अब तयार है आप इसे जरूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बता जाना मत भूलिएगा कि सबजी कैसी बनी जाएगे जाएगे अब करोगी पढ़ाई अभी कब यह देखे पूरे विस्तर पर इसने पूरे खिलोने ही फैलाके रखे हुए है खिड़की जो कुंडी होती है उसमें कप टागा है कहीं पर इसने यह देखिए बास्किट टागा है और देखे डॉल्स के कपड़े कान ता हुई है ठीक है के लोग तुम क्या कर रहे है उरुपेज है यह देखे फ्रेंड्स आज का लंच हमारा यही है चावल डाल यह आम का अचार है गट्टे की सब्जी है और आलू टमाटर का चोखा है और यह साधी रोटी है और आज हमने यही लंच में बनाया है और आज आए फ को यही समाप करती हूँ मिलती हूँ नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में थैंक्स पार वाचिंग